pm kisan yojana में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो किसान भाइयों, आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो pm kisan सम्मान निधि योजना की बारहवीं installment कब आएगी, क्योंकि यहाँ पे जो मेरा टेलीग्राम है वहाँ पे इतने सारे मैसेज आ रहे हैं कि सर जो बारहवीं installment है वो कब आएगी हमें बताइएगा। तो यहाँ पे मैंने टेलीग्राम पे ओपन नहीं किया, अभी भी आप देखना चाहें तो मैं आपको दिखा दूंगा कि टेलीग्राम पे इतने सारे मैसेज आए हैं कि सर जो बारहवीं installment है उसका पैसा कब आएगा, कब आएगा। तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताऊँगा कि आपको जो पैसा है वो कब मिलेगा और कैसे आपको चेक करना है, सारा कुछ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। मेरा नाम है राजू गंगवार, आप देख रहे हैं pm kisan yojana चैनल। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हम यहाँ पे कोई भी वीडियो लें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और आप उन योजनाओं का लाभ उठा सकें। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। किसान भाइयों, बारहवीं installment तो यहाँ पे आने वाली है, जिसका काफ़ी सारे यानी करोड़ों किसान भाई जो हैं वो इंतज़ार कर रहे हैं कि बारहवीं installment कब आएगी। यानी सभी किसान भाइयों के मुंह पे एक ही बात है कि बारहवीं installment का पैसा कब हमारे को मिलेगा, हमारे अकाउंट में आएगा। तो यहाँ पे चेक करने के लिए आपको वन ऑफ एक्स स्टेट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ जाकर आप चेक कर सकते हैं कि आपको जो installment है उसमें अगर वेटिंग फॉर अप्रूवल या फिर आर एफ टी लिख के कुछ आना स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा काफ़ी सारे किसान भाई ऐसे हैं जो मुझे कमेंट्स कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि सर हमारा वेटिंग फॉर अप्रूवल आ गया है तो पैसा हमें कब मिलेगा, या आर एफ टी आ गया है तो पैसा कब मिलेगा। तो आप इसमें वन ऑफ एक्स स्टेट में जाकर चेक कर सकते हैं आपके अकाउंट में क्या लिख के आ रहा है, आप मुझे कमेंट्स कीजिएगा। आर एफ टी आ रहा है, एफ टी ओ आ रहा है या फिर कुछ नहीं आ रहा है तो भी आप मुझे कमेंट्स कीजिएगा, ठीक है। तो अभी मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि बारहवीं installment का पैसा आपको यहाँ पे कब रिलीज होगा। तो उसके लिए भाइयों pm kisan स्कीम का पैसा ट्रांसफर होने से पहले आया बड़ा अपडेट, यानी जो pm kisan सम्मान निधि योजना की जो किस्त है वो यहाँ पे अपडेट होने वाली है और सभी किसान भाइयों के खाते में आने वाली है। उससे बड़ा एक अपडेट यहाँ पे आया है, तुरंत चेक करें ये लिस्ट, वरना नहीं मिलेगा आपको पैसा। यानी जो आप इंतज़ार कर रहे हैं कि हमारे को बारहवीं installment का पैसा मिलेगा, कहीं ऐसा ना हो कि आपको वो पैसा ना मिले। तो जल्दी से जाइएगा, ये चेक कर लीजिएगा। कैसे चेक करेंगे वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए मैं आपको बता दूं किसान भाइयों, pm kisan सम्मान निधि योजना में अपडेट, अगर आप pm kisan samman nidhi योजना में रजिस्ट्रेशन कर रखे हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है। केंद्र सरकार की ओर से किसानों को, करोड़ों किसानों के लिए खाते में जो पैसा है वो ट्रांसफ़र किया जाएगा। अगर जल्दी ही आप जो सरकार जो है आपके खाते में बारहवीं installment का पैसा ट्रांसफ़र करने वाली है। अगर आप अगस्त से लेकर नवंबर के बीच में इस दिन किस्त का पैसा आ सकता है। पिछले साल जो है वो 9 अगस्त को किसानों के अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र किया गया था, 9 अगस्त को किसान भाइयों। तो यहाँ पे अगस्त निकल चुकी है, अभी आपको यहाँ पे पैसा नहीं मिला है तो अभी भी आपको यहाँ पे मिलेगा, मैं अभी आपको बताऊंगा। और लिस्ट कैसे देखनी है वो भी मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा। यहाँ पे देख सकते हैं मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक केंद्र सरकार यानी 5 सितंबर को किसानों के खाते में दो हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर सकती है, लेकिन उससे पहले आप अपनी लिस्ट में जाकर नाम चेक कर लें कि बारहवीं installment का यानी जो किस्त का पैसा आपको ट्रांसफ़र होगा या नहीं होगा। यहाँ पे देख सकते हैं स्टेटस भी आप देख सकते हैं। अभी मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा कि आपको अपना वन ऑफ थ्री स्टेटस या फिर अपनी जो लिस्ट है वो आपको कैसे देखनी है वो भी मैं अभी आपको यहाँ पे बताऊंगा। यहाँ पे सालाना जो है वो किसानों को छः हज़ार रुपये दिए जाते हैं और ये स्कीम काफ़ी अच्छी है किसानों के लिए। अभी यहाँ पे मैं बताऊँगा आपके लिए, क्योंकि बारिश वैसे ही नहीं हो रही है और किसान काफ़ी सारे परेशान हैं, क्योंकि उनको धान की जो खेती है वहाँ पर पानी भी लगाना रहता है, खाद भी लगाना रहता है और नराई भी रहता है, जबकि यहाँ पे बारिश की कोई भी सुनवाई नहीं है, अभी बारिश नहीं हो रही है तो आपको तो इंजन चलाना ही पड़ेगा और यहाँ पे पैसा फूंकना पड़ेगा तभी उसको पानी लगा पाएंगे आप। तो इसीलिए आपको पैसे की ज़रूरत है, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपके अकाउंट में पैसा जो है वो ट्रांसफ़र होने वाला है। एक दो दिन आपको वेट कर लेना है, पाँच या दस तारीख तक जो है आपके अकाउंट में बारहवीं installment का पैसा आपके अकाउंट में आ जाएगा। अभी मैं आपको यहाँ पे बता दूँ आपको लिस्ट कैसे देखनी है, तो आपको बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद में यहाँ पे आपको डाल देना है pmkisan, ये आपको डाल देना है। डालने के बाद में आपके सामने कुछ एक नया इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ऐसे ही आप यहाँ पे नाम डालेंगे pmkisan, उसके बाद थोड़े से नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं one of three list under PM Kisan. अगर आपने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर रखा है और आप अपने लिस्ट देखना चाहते हैं तो आपको one of three status list जो है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं साफ साफ लिखा हुआ है, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अपनी लिस्ट में अपना नाम देखिएगा, अगर आपका लिस्ट में नाम है तो आपको इस योजना का लाभ मिलेगा, अन्यथा आपको लाभ नहीं मिलेगा। क्योंकि यहाँ पे अगर आपने ekyc नहीं किया होगा या फिजिकल जो वेरिफिकेशन हुआ है उसको नहीं किया होगा तो भी आपको यहाँ पे पैसा नहीं मिलेगा। ठीक है, तो जैसे मैंने आपको पहले भी बता रखा है कि जो दसवीं installment या ग्यारहवीं installment आई थी तो उसमें भी काफ़ी सारे किसान भाइयों को पैसा नहीं मिला था। तो इसी प्रकार से अब बारहवीं installment का पैसा आने वाला है तो उसमें भी बहुत से किसान भाइयों को पैसा नहीं मिलेगा। भाई उससे अच्छा है अपनी लिस्ट में अपना नाम जरूर चेक कर लें। यहाँ पे देख सकते हैं आप one of three list under PM Kisan, यहाँ पे इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे अपनी स्टेट सिलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है, सब डिस्ट्रिक्ट और ब्लॉक और विलेज, ये सिलेक्ट करने के बाद आपकी डिटेल्स निकल कर आ जाएगी और आप अपना नाम भी यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। तो बहुत बड़ा अपडेट है बारहवीं installment को लेके भी, और जिन किसान भाइयों को मिलने वाली है वो भी अपना यहाँ पे आकर नाम चेक कर सकते हैं। बस किसान भाइयों आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आपके मन में फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो और कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, जिससे मैं आपकी यहाँ पे हेल्प कर सकूँ। तो बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।